तो दोस्तों, आपने अभी जो वीडियो देखा है वो मैंने अपने एंड्रॉयड फ़ोन से ही बनाया है, ना कि लैपटॉप से। बस आपको सही तरीके से समझ में आ सके इसलिए मैं आपको इसका प्रोसेस लैपटॉप में बता रहा हूँ। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन मैंने इस वीडियो में एकदम सबसे आसान तरीका बताया है कि आप एआई की हेल्प से कुछ मिनट में Cartoon Video या कह सकते हैं कि एक शानदार मोटिवेशन ट्रेंडिंग स्टोरी वीडियो कैसे बना सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखना। मैंने इस वीडियो को पांच से छह स्टेप में बांट दिया, जिससे आपको स्टोरी वीडियो बनाने में आसानी होगी। यदि आपको कोई स्टेप समझ में नहीं आए या कहीं पर कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आपका एक एक सब्सक्राइब हमें बहुत मोटिवेट करता हुए। तो चलो बिना किसी टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा पहला टॉपिक है स्टोरी राइटिंग, स्टोरी कैसे लिखे। तो दोस्तों आपको बता दें कि हम स्टोरी भी एआई की हेल्प से ही लिखने वाले हैं। तो स्टोरी लिखने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में या लैपटॉप में गूगल को ओपन कर लेना है और गूगल पर सर्च करना है चैट जीपीटी। इतना लिखने के बाद आपको सर्च कर देना है और पहली वाली वेबसाइट ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको ये पर स्टोरी लिखने के लिए प्रॉम्प्ट लिखना होगा। तो मैंने पहले से लिख कर रखा है, तो मैं उसे यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। मैंने ये प्रॉम्प्ट डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, आप वहाँ से भी कॉपी कर सकते हैं। तो देख सकते हो दोस्तों, मैंने यहाँ पे लिखा है कि आ मैं यूट्यूब के लिए एक लॉन्ग वीडियो बना रहा हूँ जिसका टाइटल है एक गरीब किसान और उसका बेटा। तो तुम मुझे एक कहानी बना कर दो जो कम से कम एक से दो मिनट की हो, और मुझे उस कहानी के scene by scene image prompt भी लिख कर देना ताकि मुझे वीडियो बनाने में आसानी हो। मुझे इमेज के लिए कम से कम पंद्रह से बीस प्रॉम्प्ट बना कर देना और अच्छे से बना कर देना। इतना लिखकर आपको ये प्रॉम्प्ट चैट जीपीटी को सेंड कर देना है। चैट जीपीटी आपको एक स्टोरी बनाकर दे देगा, साथ में स्टोरी इमेज के लिए प्रॉम्प्ट भी जनरेट करके देगा, जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है। जब तक स्टोरी और प्रॉम्प्ट जनरेट हो तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जब पूरी स्टोरी और इमेज प्रॉम्प्ट जनरेट हो जाए तब आप पूरी स्टोरी को कॉपी करके कहीं दूसरी जगह पेस्ट के देना। यदि आप मोबाइल में वीडियो बना रहे हैं तो मोबाइल में नोट नाम से एक ऐप होगा, उसमें आप पूरी स्टोरी को पेस्ट कर देना है, या फिर आप इसी जगह स्टोरी को पेस्ट कर देना जहां से बाद में आप स्टोरी को कॉपी कर सको। इतना करने के बाद में अब बारी आती है दूसरे नंबर के टॉपिक की, मतलब ऑडियो जनरेट करने की। तो दोस्तों आपको बता दूं कि ऑडियो जनरेट करना बिल्कुल आसान है। तो ऑडियो जनरेट करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी स्टोरी को कॉपी कर लेना है। उसके बाद में आपको गूगल में जाकर इलेवन लैब्स सर्च करना है और पहली वाली वेबसाइट को ओपन करके अपनी किसी गूगल आईडी से लॉगिन कर लेना है। गूगल आईडी से लॉगिन करने के बाद में आपको यहाँ पर अपनी स्टोरी को पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको नीचे कोने में जनरेट का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक और देना है और कुछ ही देर में आपका ऑडियो बनकर तैयार हो जाएगा। जब ऑडियो बनकर तैयार हो जाए तब आपको नीचे एक डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करके ऑडियो को डाउनलोड कर देना है। तो कुछ इस तरह से आप अपनी स्टोरी के लिए ऑडियो जनरेट कर सकते हो। अब बारी है अपने टॉपिक नंबर तीन की, जो है अपनी स्टोरी के लिए इसमें क्रिएट करना, वो भी एकदम एच डी क्वालिटी में। तो इमेज बनाने के लिए आपको सबसे पहले अपनी स्टोरी में से उस प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लेना है जिसका हमें इमेज बनाना है। मतलब हमें अपनी स्टोरी में से पहले वाले इमेज प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में आपको गूगल पर जाना है और सर्च करना है लियोनार्डो आई आई इतना लिखकर सर्च के देना है। उसके बाद जो पहली वाली वेबसाइट आएगी उस पर क्लिक करके अपनी गूगल आईडी से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर इमेज क्रिएशन लिखा हुआ दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करना है, जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है। उसके बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको यह पर वो सब सेटिंग कर लेनी है जो स्क्रीन पर आपको दिख रही है। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक एडवांस सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको जो प्रॉम्प्ट आपने अपनी स्टोरी में से कॉपी किया था उसे ऊपर इमेज क्रिएशन बार में पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको आगे एक जनरेट वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक और देना होगा। फिर आपको इमेज बनना शुरू हो जाएगी और कुछ ही देर में आपकी इमेज बकर तैयार हो जाएगी। इमेज बनने के बाद में आपको कोने में थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। जय उस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर कॉपी सीड का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके सीड को कॉपी कर लेनी है। कॉपी करने के बाद में आपको एडवांस सेटिंग वाले ऑप्शन में जाकर सबसे लास्ट वाले ऑप्शन यूज फ्लैश सीड वाले ऑप्शन को ऑन कर देना है और उसके नीचे ही कॉपी किए हुए सीड को पेस्ट कर देना है, जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है। इतना करने के बाद आपको अपनी स्टोरी में वापस चले जाना है और अब दूसरे नंबर वाले इमेज प्रॉम्प्ट को पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद में आपके सामने जनरेट वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके इमेज को जनरेट कर देना है। थोड़ी देर में आपकी इमेज बनकर तैयार हो जाएगी। इस तरह आप अपनी स्टोरी की एक एक करके सारी इमेज को बनाकर कर डाउनलोड कर लेना। इतना करने के बाद अब बारी आती है हमारे मेन टॉपिक की, जो है नंबर चार, इमेज से वीडियो कैसे बनाए। तो इमेज से वीडियो बनाने के लिए आपको सबसे पहले गूगल पर जाकर पिक्सवर्स डॉट ए आई लिखकर सर्च कर देना है और दूसरी वाली वेबसाइट को ओपन कर देना। ओपन करने के बाद आपको अपनी गूगल आईडी से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक इमेज वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है, उस पर क्लिक करके आपको उस इमेज को सेलेक्ट कर लेना है जो आपने अपनी स्टोरी के लिए सबसे पहले डाउनलोड की थी। मतलब पहले प्रॉम्प्ट की इमेज को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपकी इमेज अपलोड होना शुरू हो जाएगी। अब आपको इमेज के सामने ही टेक्स्ट बॉक्स दिख रहा होगा, उसमें आपको इमेज को वीडियो में कन्वर्ट करने के लिए प्रॉम्प्ट लिखना है। मैं यह पर अपने अनुसार एकदम सिंपल प्रॉम्प्ट लिख देता हूं कि मोशन इन दिस इमेज। इतना लिखने के बाद आपको क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर आपका इमेज से वीडियो बनने का प्रोसेस शुरू हो जाएगा, पर कुछ देर में आपका वीडियो बनकर तैयार हो जाएगा। जब वीडियो बनकर तैयार हो जाए तो डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके वीडियो को डाउनलोड कर देना, जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है। इसी तरह दूसरी सारी इमेज को वीडियो में कन्वर्ट कर देना और सारी इमेज को कन्वर्ट करने के बाद में आपको किसी भी एडिटिंग ऐप में जाकर सारे वीडियो को लाइन से ऐड कर देना है। मोबाइल में वीडियो एडिटिंग करने के लिए आपको वीएन ऐप का इस्तेमाल करना चाहिए, वो सबसे अच्छा रहता है। तो कुछ इस तरह आप तीन डी एनिमेशन वीडियो बना सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, और वीडियो बनाने में कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।